हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास, आज हम इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं कि hiren boot PENDRIVE को कैसे बनाते हैं, hiren boot आईएसओ इमेज को कैसे डाउनलोड करते हैं और ये हम किस लिए क्यों करेंगे, hiren boot का क्या रिक्वायरमेंट होता है, इस आईएसओ इमेज से बूटेबल बना करके उस PENDRIVE से क्या-क्या कर सकते हैं आप। तो अगर आपके जो भी विंडोज आपके लैपटॉप होते हैं, विंडोज के लैपटॉप, अगर उसमें आपका लॉगिन पासवर्ड लग चुका है और उसे आप रिमूव करना चाहते हैं बिना डेटा लॉस किए, तो उसके लिए आपका hiren boot का जो PENDRIVE होता है उसका रिक्वायरमेंट होता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका लैपटॉप करप्ट हो गया, आपका विंडोज करप्ट हो गया है और वो विंडोज लोड नहीं हो पा रहा है, नए विंडोज इंस्टॉल करना है आपको और उसके जो डेटा था, जो सी ड्राइव में डेटा था, उसको आपको बैकअप लेना है, तो आप उसको कैसे ले सकते हैं। ये सारे कंप्लीट और भी बहुत सारे टूल्स हैं, तो उसको हम यूज करा के दिखाएंगे। तो इसमें जो बहुत सारे टूल्स दिए हुए हैं उसको अलग-अलग वीडियोस में हम आपको दिखाने वाले हैं। इस वीडियो में आज हम आपको दिखाएंगे कि कैसे बूटेबल PENDRIVE बनाते हैं, आईएसओ इमेज डाउनलोड कैसे करते हैं और लॉगिन पासवर्ड को कैसे अनलॉक करते हैं और डेटा को बैकअप कैसे करते हैं। ये कंप्लीट आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। बाकी और भी जो टूल्स हैं उसके लिए अलग-अलग वीडियोस आपको मिलता रहेगा जिसमें आपको कंप्लीट टूल्स को यूज करना सिखाएंगे। तो चलिए हम अपने लैपटॉप पे चलते हैं और कंप्लीट आपको आईएसओ डाउनलोड करके और कंप्लीट बूट वगैरह सारी चीजें करके दिखाएंगे। ये हमने सैंडिस्क का PENDRIVE ले लिए जो ये सोलह जीबी का है। तो आप कम से कम आठ जीबी का या फिर सोलह जीबी का PENDRIVE चाहे कोई भी कंपनी का हो वो आप ले सकते हैं। और हम पहले आईएसओ इमेज को डाउनलोड करेंगे तो अपने लैपटॉप में क्रोम ब्राउज़र या फिर जो भी ब्राउज़र आप यूज करते हैं उसे आप यहाँ पे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपको सिंपली टाइप करना है hiren boot सीडी और जैसे ही आप टाइप करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे तो सबसे पहले जो वेबसाइट आता है ये hiren boot सीडी का ही आता है। यहाँ पे इस वेबसाइट पे आप चले जाएंगे और यहाँ पे ऊपर में ही आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल रहा होगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ पे सारे ऑप्शंस आ जाता है। तो अगर आप इस, इसके बारे में जानना चाहते हैं कि क्या-क्या चीज़ें आप कर सकते हैं hiren boot सीडी से, तो यहाँ पे कंप्लीट आपको लिखा हुआ है, आप इसे भी पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। Hard disk tool, data recovery के लिए इतने सारे टूल्स आपको फ्री में मिलता है। हार्ड डिस्क, डिस्क टूल, फिर यहाँ पे दिया हुआ है डायग्नोस्टिक टूल दिया हुआ है, काफ़ी सारे टूल्स मिलते हैं। इसका भी यूज हम आपको अलग-अलग वीडियो में दिखाएंगे। नीचे अभी अभी हमको इसको डाउनलोड करना है तो देखिए H B C D P into sixty four dot I S O है, इस पर आपको क्लिक करना है और जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एक ऐड आता है, इसको आप क्लोज कर देंगे और जैसे ही क्लोज करते हैं यहाँ पे ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाता है। तो इस तरीके से आप इसे डाउनलोड कर लेंगे। अभी हमारे पास ऑलरेडी डाउनलोडेड है तो हम इसको यहाँ से कैंसिल कर देते हैं। हमारे पास अगर आप यहाँ पे डाउनलोड फोल्डर में हम चले जाते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये हमारे पास डाउनलोड ऑलरेडी है। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो H B C D P dot sixty four bit ये डाउनलोड है और इसे हम बूटेबल बनाने के लिए यहाँ पे इस PENDRIVE को लिए हैं और इसको हम अपने लैपटॉप में इंसर्ट कर लेते हैं। इंसर्ट हो जाने के बाद आपको एक और सॉफ्टवेयर का रिक्वायरमेंट होगा जिसे हम लोग रूफूस बोलते हैं, जिससे हम लोग बूटेबल PENDRIVE को बनाएंगे। तो रूफूस को यहाँ पे एंटर कर लेंगे। और भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर आता है उससे भी आप बना सकते हैं, लेकिन अभी हम जो यूज करने वाले हैं वो रूफूस सॉफ्टवेयर होगा। इस पर आप क्लिक करेंगे रूफूस सर्च करके पहले लिंक पे, तो आपके पास रूफूस का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। नीचे आएंगे, स्क्रॉल करेंगे तो रूफूस 4.4 को आप डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ पे भी एक ऐड देखने को मिलता है, इसको क्लोज कर देंगे और ये आपके पास डाउनलोड हो जाएगा। तो ये काफ़ी छोटा सॉफ्टवेयर है, तुरंत ही डाउनलोड हो जाएगा। इस पर आप डबल क्लिक करेंगे तो ये सॉफ्टवेयर ओपन हो जाता है। यहाँ पे एस कर देंगे और ये सॉफ्टवेयर आपके पास ओपन होकर के आ जाएगा। और यहाँ पे जो भी आपका PENDRIVE लगा होगा तो ये PENDRIVE हमारा लगा हुआ है, ये सेलेक्ट हो जाता है। अगर ये सेलेक्ट नहीं होता है तो आप यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और ये सेलेक्ट हो जाने के बाद नीचे है बूट सिलेक्शन, डिस्क और आईएसओ इमेज प्लीज सेलेक्ट। तो यहाँ पे सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और डाउनलोड फोल्डर में जो भी आपका आईएसओ इमेज होगा वो आपको शो कर जाएगा। तो एचबीसीडी अभी हमको बनाना है hiren boot, तो इसको सेलेक्ट कर लेंगे और ओपन पे क्लिक करेंगे। अब आपके लैपटॉप अगर जीपीटी पार्टीशन स्कीम को सपोर्ट करता है तो जीपीटी को ही सेलेक्ट रखेंगे, नहीं तो आप एमबीआर सेलेक्ट कर सकते हैं। ये कैसे पता चलता है जीपीटी और एमबीआर, तो चलिए हम इसको भी दिखाई देते हैं। तो यहाँ पे हम इसको मिनिमाइज कर लेते हैं और यहाँ दिस पीसी पे राइट क्लिक करना है और मैनेज पे आपको जाना है। मैनेज के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके पास एक और विंडोज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे डिस्क मैनेजमेंट पे जाना है और डिस्क मैनेजमेंट पे जाने पे आपके जितने भी ड्राइव है और जितने भी हार्ड डिस्क लगा हुआ है वो सारा शो हो जाएगा। तो देखिए ये हमारा PENDRIVE है और ये हमारा एसएसडी है। इस पे आपको राइट क्लिक करना है और जैसे ही राइट क्लिक करते हैं तो प्रॉपर्टी का ऑप्शन मिलता है और प्रॉपर्टी में जाने के बाद वॉल्यूम में जाना है। यहाँ पे देखिए पार्टीशन स्टाइल क्या है, एमबीआर है। तो अब हमारे अगर इसी लैपटॉप में हमको बूट कराना है तो हमको एमबीआर में ही बनाना पड़ेगा। तो यहाँ से हम एमबीआर को सेलेक्ट कर लिए। अगर जीपीटी आपके लैपटॉप में है तो आप जीपीटी सेलेक्ट कर लेंगे। नीचे आएंगे तो यहाँ से PENDRIVE का कोई भी नाम दे सकते हैं, हम अभी इसी को रहने देते हैं।
और आपको कुछ भी चेंजेस नहीं करना है, यहाँ पे स्टार्ट के बटन पे क्लिक करना है। जो भी आपका डेटा इस PENDRIVE में होगा वो डिलीट हो जाएगा। इसके लिए एक नोटिफिकेशन आ रहा है, तो हमारे जो PENDRIVE है वो डिलीट हो जाए हो जाने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ओके हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और ये आपको कम से कम 10 से 15 मिनट टाइम लगेगा। और यहाँ पे जैसे ही कंप्लीटेड लिख के आ जाता है तो आप इससे बूट कराना स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे वेट करते हैं 10 से 15 मिनट, फिर आगे का प्रोसेस आपको हम दिखाते हैं। अब ये हमारा कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे रेडी लिख करके आ गया, तो ये कंप्लीट बन चुका है। अब इस PENDRIVE को आप निकाल करके और जिस भी लैपटॉप या कंप्यूटर में आपको डेटा बैकअप लेना हो या फिर पासवर्ड रिमूव करना हो तो उस लैपटॉप और कंप्यूटर में आप इसे इंसर्ट करेंगे और बूट की दबा करके PENDRIVE सेलेक्ट करके बूट करके सारे प्रोसेस को कर सकते हैं। तो अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दूसरों को भी शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों तक ये वीडियो पहुंच पाए।